तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा important questions class 12 Hindi पद्य भाग से। अब यहाँ पे देखो, मैंने क्लियरली आपको वीडियो में बोल दिया था, लास्ट वीडियो जिसके अंदर मैंने जो है आपको गद्य भाग कराया था, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए थे, एमसीक्यूज आपको कराए थे, इस वाले पोर्शन के पद्य भाग के एमसीक्यूज आपको करा दिए गए थे। बट यहाँ पे जो है Question Answer की बात रही कि आप मांग रहे थे Important Question Answer. सो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चंस मैंने लिख दिए हैं, लिखे हुए हैं मतलब मेरे पास ऑलरेडी, लेकिन उनके आंसर मेरे पास अभी तक लिखे हुए नहीं हैं। मेरे पास टाइम नहीं मिल पाया इतना कि इनके मैं उत्तर लिखूँ, क्योंकि हर एक पर्सन को मुझे ढूंढना रहेगा। तो अभी आपका एग्ज़ाम तो कल ही है, टाइम बहुत कम है, तो इसीलिए मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ ताकि आप इन क्वेश्चंस को देख के अपना एटलीस्ट प्रिपेयर कर पाओ कि पद्य भाग में से आपको किस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, क्या-क्या चीज़ें आपको प्रिपेयर करनी पड़ेंगी। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class. इसका जो है ना मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। उससे होगा क्या, आप आराम से जाना वेबसाइट पे और जाके देखना, बुक में टिक्के विक्के जो भी लगाने हैं आपको लगा लेना है, ढूंढना है तो आराम से ढूंढ लेना, आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो इसीलिए मैंने जो है इसको लिख दिया है वेबसाइट के ऊपर। वैसे मैं नहीं चाह रहा था अभी इसको लिखना, क्योंकि अभी देखो मैंने इसमें कोई ज़्यादा मॉडिफिकेशन करी नहीं है। मैं कभी भी वेबसाइट पर ऐसे ब्लैंक डाटा नहीं डालता कि फेक मतलब बनाया जाए, स्टूडेंट्स को पागल बनाया जाए, तो ऐसा काम मैं करता नहीं हूँ। बट ये जो है आप लोगों ने बोला था कि क्वेश्चन चाहिए तो आंसर आप भले ही रहने दो, तो यहाँ पे क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करा दिए जा रहे हैं। तो क्वेश्चन मेरे को नहीं पता कौन से चैप्टर से हैं अभी तक, जस्ट मैंने रैंडमली ऐसे उठाए हैं पेपर से और ऐसे कैसे रखे हुए हैं अभी तक। ये अभी वो चैप्टर वाइज अरेंज करने बाकी हैं, सो चैप्टर्स भी आपको ही ढूंढने पड़ेंगे इसमें। देखो क्वेश्चन है हमारे पास में, ये पर्सन लिखा हुआ मतलब पर्सन है ये, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। भोर के नभ को राख से लीपा गया चौपा चौका क्यों कहा गया है? जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं कपास। ये जो एक लाइन है, कपास से बच्चों का क्या संबंध है? दिन जल्दी जल्दी ढलता है, इसको तो वैसे भी पता है यार, ये कविता एक वो, ठीक है, मेरे को भी याद आ गई है। तो दिन जल्दी जल्दी ढलता है, ये पंक्ति जो है इसकी आवृत्ति से कविता की किस विशेषता का पता चलता है? बगुलों के पंख कविता में कवि किसे रोकना चाहता है और क्यों? अगला क्वेश्चन है, बात सीधी थी पर कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वैसे तो, बट ये वाला जो मूल भाव वाला क्वेश्चन है ना, ये ध्यान हमेशा याद रखना, मूल भाव वाले क्वेश्चन आता ही आता है इस वाले पोर्शन में से एक एक क्वेश्चन जरूर आएगा। सो एक तो ये रहा, एक ये रहा। देखो पतंग कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए, तो आपको जो है ना मूल भाव पता लगाने आने चाहिए। मूल भाव के अंदर जो है आपको बेसिकली जो मेन थीम होती है कविता की, वो थीम बतानी होती है कि वो कविता किस चीज़ को इंडिकेट कर रही है, क्या चीज़ वो बताना चाह रही है। अगला प्रश्न देखते हैं, किन उपमानों को देखकर पता चलता है कि उषा, उषा वाले चैप्टर से ये उषा कविता गांव की सुबह का गतिशील शब्द चित्र है।
देखो वो जो आंसर थे वो मैंने खुद ही लिखे थे, तो इसीलिए टाइम बहुत लगता है और गाइडों में से नहीं चुराए जाते यार ये चीज़ें, क्योंकि गाइड वाले तो अंधा छाप देते हैं बहुत सारा, तो वो काम हम नहीं कर रहे हैं, वो हम जस्ट उतना ही दे रहे हैं जितना सफिशिएंट है मार्क्स लेने के लिए और साथ में सही आंसर दे रहे हैं, तो इसीलिए टाइम लगता है यार इनको ढूंढने में, ठीक है। तो माफ़ करना मैं उत्तर आपको नहीं दे पाया, बट प्रश्न दे रहा हूँ, आप ढूंढ लेना इस चीज़ को। बादल राग कविता में अस्थिर सुख पर दुख की छाया, ये जो एक पंक्ति है इसमें दुख की छाया किसको कहा गया है और क्यों कहा गया है? बगुलों के पंख कविता में कवि किसे रोकना चाहता है और क्यों? आई थिंक ये क्वेश्चन ऑलरेडी रिपीट हो चुका है ना, बगुलों के पंख कविता में, हाँ ये क्वेश्चन वापस रिपीट हो गया है, तो एक आध की फिल्ट्रेशन बची है, जो जो आमने सामने दिख जाते हैं उनको हटा दिया जाता है, तो ये वाला क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो रहा है, चलो कोई ना, देखते हैं अगला क्वेश्चन। कैमरे में बंद अपाहिज करुणा के मुखौटे में छिपी क्रूरता की कविता है, स्पष्ट कीजिए। यानी कि ये पूरा आपको बताना है कि क्रूरता किस तरीके से दिखाई गई है उसमें। सूर्योदय से उषा का जादू, कौन सा जादू टूट जाता है? विप्लव रव के छोटे, कंफ्यूज हुई सॉरी, विप्लव रव से छोटे ही शोभा पाते पंक्ति में कवि क्या स्पष्ट करना चाहता है? पतंग जो है कविता का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए, उद्देश्य स्पष्ट कीजिए या फिर मूल भाव स्पष्ट कीजिए, मूल भाव क्या है, ये सेम ही क्वेश्चन है, ठीक है। मूल भाव वाला जरूर से ध्यान रखना, मूल भाव वाला क्वेश्चन आता है हर कविता का, आपको मूल भाव वाला क्वेश्चन जरूर कर लेना। गाइड में मिले गाइड से कर लेना, गाइड में नहीं मिले आपको थीम पता होनी चाहिए वो ऑलरेडी, ठीक है। बगुलों के पंख कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। गजल की मूल चेतना पर प्रकाश डालिए। उषा कविता में निहित प्रकृति सौंदर्य की विवेचना कीजिए। बात सीधी थी पर कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। देखो इन चीज़ों को देख के आपको आइडिया लग रहा होगा कि मूल भाव कितनी बार आया एग्जाम में, मतलब हर किसी भी रैंडमली किसी भी चैप्टर से उठाएंगे एक मूल भाव पूछ ही पूछ लिया जाता है। सो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना। दिन जल्दी जल्दी ढलता है के आधार पर आशा और निराशा के क्रम को स्पष्ट कीजिए। लक्ष्मण के उपचार का वर्णन कीजिए। उषा के सौंदर्य का विश्लेषण कीजिए। यहाँ पे देखो ये लक्ष्मण जो राम लक्ष्मण मूर्छा वाले उस चैप्टर से आई थिंक ये, और वहाँ पे उपचार के बारे में बताना है आपको, मतलब किस तरीके से हनुमान जी बूटी सूटी लेके आए और उसके बाद वो हुआ, तो वो सारा बताना है आपको। थोड़ा सा मतलब लेंथी टाइप का क्वेश्चन है, बट क्या ही करें, आ जाते हैं कभी कभी ऐसे क्वेश्चंस भी। उषा के सौंदर्य का विश्लेषण कीजिए। दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए, उद्देश्य लिखिए या फिर मूल भाव लिखिए। बात सीधी थी पर कविता का मूल भाव लिखिए। अगला प्रश्न देखते हैं। देखो आपको आइडिया लग रहा होगा कि कितने मूल भाव आए हुए हैं यहाँ पेपर में। बादल के क्रांतिकारी रूप का वर्णन कीजिए। राम के प्रलाप का विश्लेषण कीजिए, मतलब वो विलाप कर रहा था ना जो, उसके बारे में पूछा जा रहा है कि उसका, उसके बारे में बताइए क्या कैसे था वो। पतंगबाजों की मानसिकता का वर्णन कीजिए।
कैमरे में बंद अपाहिज कविता का सार लिखिए। कविता का सार इन द सेंस, इसको आप बोल सकते हो मूल भाव लिखिए। घुमा देते हैं ये दिमाग, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है बस। उद्देश्य, कविता का सार या मूल भाव एक ही बात होती है। राम के प्रातृ प्रेम का विवेचन कीजिए। टेलीविजन कैमरे में बंद अपाहिज के माध्यम से कार्यक्रम को कैसे रोचक बनाया गया, उसको कष्ट पहुंचा के, जो कि हमने पढ़ा था, बट चलो देखते हैं वो आप कर लोगे इतना तो। छोटा मेरा खेत, ओ भाई कितने दिनों के बाद क्वेश्चन मिला है इस चैप्टर से आई थिंक। कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। सीधी बात कहाँ तक बिगड़ी, कैमरे में बंद अपाहिज कविता का मूल भाव लिखिए। बगुलों के पंख कविता में निहित प्रकृति सौंदर्य स्पष्ट कीजिए, यानी कि उसमें क्या की चीज़ें बताई गई है वो उसके बारे में बताना आपको। गजल में निहित कवि की पीड़ा का चित्रण कीजिए। दिन जल्दी जल्दी ढलता है, ये मूल भाव स्पष्ट कीजिए। देखो कुछ क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं मूल भाव वाले, क्योंकि अभी तक कोई मैंने आपको जस्ट बता दिया है, जस्ट मैंने लिखे हैं क्वेश्चंस, मैंने इसकी कोई फिल्ट्रेशन नहीं करी चैप्टर वाइज या ऐसा कुछ मैंने अभी तक नहीं किया इसका आंसर भी आपको ही ढूंढने पड़ेंगे। सो वीडियो को पॉज करके करके ढूंढ लो, या फिर जो है आप जो है सिंपली वेबसाइट पे चले जाओ, वहाँ पे सारे लिखे हुए हैं, वीडियो पॉज करने की भी जरूरत नहीं है, आराम से टिक्के मार के लगा लो कौन सा, कुछ तो ऐसे रिपीटेड भी है। चलो, बादल राग में निहित क्रांति की भावना पर प्रकाश डालिए। राम के प्रलाप का वर्णन कीजिए। ये वापिस आ गया, अगेन क्वेश्चन है, दूसरी बार आ गया ये क्वेश्चन। देखो इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि क्वेश्चन बहुत रिपीट होते हैं बोर्ड्स के अंदर, बट हम लोग क्या है, हमको तो बस गाइडों से रटना रहता है, रट रट के उन्हें फाइनली क्या मिलता है, गाइडों में से पर्सन आता ही नहीं है, हमारा पोपट कट जाता है सीधा सीधा। चलो कोई ना, फिर भी अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विप्लव रव से छोटे ही शोभा पाते, ये जो पंक्ति है इसमें कवि क्या कहना चाहता है, क्या स्पष्ट करना चाहता है। बात सीधी थी पर कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। बगुले के पंख कविता में कवि किसे रोकना चाहता है और क्यों, ये तीसरी बार आ गया ये क्वेश्चन, ठीक है ना। और इससे पहले भी मैंने को कई बार जो दिख जाता है मैं काट भी देता हूँ, उसके बावजूद ये देखो फिल्ट्रेशन इतना ईजी नहीं होता, क्योंकि एक चैप्टर से पता नहीं कितने कितने क्वेश्चन आए रहते हैं ऐसे। मोर को के नम को राख से लिपा चौका क्यों कहा गया है, रचना के संदर्भ में अंधड़ और बीज क्या है, ये क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से है यार, ये तो सुना भी पहली बार सी है। चलो कोई ना, जो भी है आपको ढूंढ लेना है। देखो अब कुछ फाइनली कंक्लूजन मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या आपको फोकस रखना है। एक तो आपको बगुले वाला चैप्टर है, ठीक है, अपना सिलेबस जरूर चेक कर लेना, सिलेबस में है कि नहीं है वो चीज़। बगुले वाला चैप्टर है उसमें से देखो एक तो ये वाला क्वेश्चन है जो बार बार आ रहा है, इसको ध्यान रखना। उसके अलावा जो है बात सीधी थी पर ये वाला जो चैप्टर है पता नहीं कौन सी कविता ये, इस वाली कविता का मूल भाव जरूर से कर लेना, ठीक है। और एक ये राम का प्रलाप, राम वाले चैप्टर में से राम का प्रलाप के बारे में बहुत पूछा जा रहा है। आई थिंक ये दोनों एक ही चैप्टर है ना, दिन जल्दी बात सीधी थी पर आई थिंक हो सकता है। देखो मूल भाव तो आपको सारे चैप्टर के करने हैं, मैं आपको रिकमेंड करूंगा मूल भाव सारे चैप्टर के करने हैं। उसके अलावा ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मान के आप इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। एक राम का विलाप, एक जो है बगुले के पंख कविता में किसे रोकना चाहते हैं और क्यों रोकना चाहते हैं, तो ये क्वेश्चंस थे। उसके अलावा हाँ एक ये कैमरे में बंद अपाहिज वाले का मूल भाव कर लेना। देखो जो क्वेश्चन है ना वो एक टेलीविज़न कैमरे में बंद अपाहिज के माध्यम से कार्यक्रम को कैसे रोचक बनाए, ये मूल भाव के अंदर से ही बन जाएगा आपका क्वेश्चन, अगर मूल भाव आप प्रॉपरली कर लोगे तो। मतलब सेम से ही लॉजिक है, क्वेश्चन इस वाले चैप्टर में ज़्यादा बड़ा चैप्टर है नहीं आपका, ठीक है। तो ये थे कुछ मेन क्वेश्चंस और सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, छोड़ना अगर आपके पास टाइम है आप प्रिपेयर कर सकते हो, इन सारे क्वेश्चंस के आंसर ढूंढ के इनके प्रिपेयर कर लेना, क्योंकि एग्जाम में आते ही आते हैं, इनमें से ही रैंडमली कोई क्वेश्चन आपसे आपको देखने को मिल जाएगा। और पेपर होने के बाद में कमेंट में आके एक बार बता देना यार कौन कौन सा आया था, ताकि इस साल का भी हमें आइडिया लग जाए। और अगर आप पेपर हमको भेजना चाहते हैं तो पेपर भी भेज सकते हो, C C L chapter at the rate Gmail dot com, वहाँ पे भेज देना। और बाकी जो है वेबसाइट पे विजिट कर लेना, वहाँ पे मैंने M C Qs, important questions ज़्यादातर जितने लिख पाया मैं वो लिखे हुए हैं। और उसके अलावा जो है बाकी हिंदी के अलावा भी कुछ एक बुक्स के हमने एम सी क्यूज़ वगैरह ऐड करे हैं, पेपर्स आपको मिल जाएंगे हरियाणा बोर्ड के पिछले सालों के, तो उनको भी आप ट्राई आउट कर सकते हो, विजिट ज़रूर कर लेना। और सिलेबस वगैरह सारी चीज़ें वहाँ पे आपको लिखी हुई मिल जाएंगी, C C L chapter dot com ज़रूर से विजिट कर लेना। चलो मिलते हैं एक नई वीडियो में, मैं कवर करने वाला हूँ क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की सभी सब्जेक्ट की videos Hindi medium English medium दोनों में होने वाली है। सब्सक्राइब कर लेना, वैसे तो ट्वेल्थ में पेपर ख़त्म और आप फरार हो जाओगे। चलो कोई ना, फिर भी इंजॉय करना लाइफ में, आगे पढ़ते रहना, तरक्की करते रहना।